हर हर महादेव दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? और महाकाल मंदिर अगर जा रहे हैं नए साल पर तो आपके लिए एक ज़रूरी जानकारी है जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी तो इसलिए बहुत जल्दी मैं वीडियो बना रही हूँ। अगर आप नए साल पर उज्जैन महाकालेश्वर मंदिर जा रहे हैं तो आप लोगों के लिए एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों के साथ मुझे शेयर करनी थी कि अगर आप 31 दिसंबर या 1 जनवरी को महाकालेश्वर में दर्शन करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। पहले के टाइम पे 1 जनवरी और 31 दिसंबर को दर्शन नहीं होते थे, लेकिन इस बार, इस साल आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि आप 31 दिसंबर व 1 जनवरी को मंदिर में दर्शन कर सकते हैं। लेकिन गर्भगृह में 5 जनवरी तक प्रवेश बिल्कुल बंद है। अभी किसी भी तरह की, किसी भी कैटेगरी की कोई भी एंट्री गर्भगृह में अलाउड नहीं है 5 जनवरी तक। जो महाकाल बाबा के जो दर्शन कराए जाएँगे वो आपको गणेश मंडप से कराए जाएँगे। और गर्भगृह में जाना 5 जनवरी तक किसी को भी अलाउड नहीं है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से जाएँ, चाहे वीआईपी हो, चाहे जनरल हो, चाहे वीवीआईपी हो, सब कैटेगरी बंद है पाँच जनवरी तक। और जब आप लोग गणेश मंडप से महाकाल बाबा के दर्शन कर लेंगे, उसके बाद जब आपको बाहर निकाला जाएगा तो महाकाल लोक का जो पिनाकी द्वार है वहाँ से आपको बाहर निकाला जाएगा। जितने भी श्रद्धालु आएँगे उनकी जो जूते चप्पल रखने की जो व्यवस्था है ना, वो त्रिवेणी संग्रहालय के सामने जो पार्किंग है उसमें की जाएगी। नए साल पर इकतीस दिसंबर और 1 जनवरी को जो आपकी मंदिर में एंट्री होगी वो होगी त्रिवेणी द्वार से, और आपको जो बाहर निकाला जाएगा दर्शन करने के बाद वो आपको निकाला जाएगा महाकाल लोक के पिनाकी द्वार से। जिन लोगों को पार्किंग के बारे में जाना था कि गाड़ी कहाँ पार्क करनी है, तो उनके लिए कर्कराज मंदिर और मेघदूत वन जो है उसमें पार्किंग की व्यवस्था की गई है। प्रशासन ने 31 दिसंबर व 1 जनवरी के लिए इंदौर रोड स्थित मेघदूत वन व हरसिद्धि माता के मंदिर के पीछे स्थित कर्कराज मंदिर में पार्किंग की व्यवस्था है। मंदिर समिति कर्कराज से निःशुल्क ई रिक्शा चलाने पर भी विचार कर रही है। तो ये तो अच्छी बात है ना। हरसिद्धि मंदिर है ना, उसके पीछे स्थित है कर्कराज मंदिर, तो वहाँ पर पार्किंग की व्यवस्था है, तो अच्छा है वहाँ से ई रिक्शा की आपको निःशुल्क व्यवस्था हो जाएगी तो और ज़्यादा अच्छा है, जो कि इसमें बताया भी हुआ है उन्होंने। नए साल पर एक और खुशखबरी है आप सब लोगों के लिए कि vip दर्शन जो आप ढाई सौ रुपये के vip दर्शन जो महाकाल के करते हैं वो अब आप online बुक भी कर सकते हैं, क्योंकि क्या है कि अभी new year है, बहुत ज़्यादा भीड़ होगी वहाँ पर, बहुत ज़्यादा रश हो जाता है, ओवर क्राउड हो जाता है, लाइनें बहुत लंबी लग जाती हैं। चाहे आपको vip दर्शन भी करने हैं ना ढाई सौ वाले, उसकी भी लाइन बहुत लंबी हो जाती है। तो इसीलिए प्रशासन ने बहुत अच्छी गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए दी है कि अब आप लोग online बुक भी कर सकते हैं, ताकि आपको लंबी लंबी कतारों में ना खड़ा होना पड़े, तो आप online बुक भी कर सकते हो। तो, तो वो आप डायरेक्टली महाकालेश्वर की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप वहाँ से बुक कर सकते हो। तो, तो देख लीजिए आपको कैसे बुक करनी है vip दर्शन की टिकट।
W W dot Shri Mahakaleshwar dot com ये वेबसाइट खुल जाएगी, ये पेज है तो यहाँ देख सकते हैं शीघ्र दर्शन लिखा है, यहाँ पे क्लिक करना है। तो इस तरह से कैलेंडर खुल जाएगा, जिस भी देखिए अब यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लीजिए, डेट सेलेक्ट करेंगे तो आपका ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आप आपको अपनी डिटेल्स भरनी है, ठीक है? तो पहले आप जितने भी लोग जा रहे हैं, पहले एक बंदा जो भर रहा है वही सारी डिटेल्स भर सकता है, आप सबको भरने की ज़रूरत नहीं है। मैक्सिमम आप पाँच लोग जा सकते हैं एक बुकिंग में, ठीक है? तो मैक्सिमम नंबर ऑफ़ पीपल है पाँच। तो यहाँ पर मैं डिटेल्स भर रही हूँ, यहाँ पे नेम है, फुल नेम है, आपका फ़ोन नंबर है, डेट ऑफ़ बर्थ है, आपको किस टाइम पे आपको दर्शन करने हैं तो आप अपने हिसाब से, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से अपना टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, डेट सेलेक्ट कर लीजिए कौन से दिन की चाहिए आपको। यहाँ पे टाइम सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ गया है तो टाइम सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ बारह बजे तक का हम टाइम सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, अब नंबर ऑफ़ पर्सन, कितने लोग आपके साथ जा रहे हैं? देखिए मैक्सिमम पाँच लोगों का है ना, तो कितने लोग जा रहे हैं, दो जा रहे हैं, तीन जा रहे हैं या सिंगल जा रहे हैं, तो उतना लिख लीजिए। ठीक है, और अब यहाँ पे आप बुक कर रहे हैं तो सेल्फ कर लीजिए। यहाँ पे आपको अपना आईडी प्रूफ कौन सा दे रहे हैं, आधार दे रहे हैं, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है, तो इस तरह से मैंने यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना है आपको और अपना आईडी प्रूफ अपलोड करना है। जितने लोग जा रहे हैं उतने लोगों का करना है, ठीक है, ये ध्यान रखें। पाँच लोग जा रहे हैं तो पाँच लोगों का करना है। तो आगे सबमिट करेंगे तो देखिए ये ऑप्शन, ये यहाँ पे ऐसे डिटेल्स आपकी आ जाएंगी। जितने भी लोग होंगे सबकी डिटेल्स आ जाएंगी, सबका फ़ोटो आईडी और सबका आपको फ़ोटो जो है आपको पेस्ट करना है यहाँ पे, जितने भी लोग जाएंगे आपके साथ। ठीक है, पाँच लोग हैं तो पाँच लोगों का करना है। अब यहाँ पे ऐड पेमेंट डिटेल्स पे करेंगे तो ये ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे अपना नाम लिखना है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है। ठीक है, आपको ईमेल आईडी डालना है, देन आपको अपना ये वाला पेमेंट पे सिलेक्ट कर लेना है। देखिए मैं फटाफट फटाफट डाल देती हूँ। पहले ईमेल आईडी जो भी डाल रही हूँ ये सब फेक है, ठीक है, मैं बस आपको एग्जांपल के लिए डाल के दिखा रही हूँ। ओके, तो फटाफट से हम यहाँ पे एड्रेस डाल लेते हैं। जितने लोग जाएंगे उतने लोगों का यहाँ पे आईडी प्रूफ और फ़ोटो आईडी जो है फ़ोटो लगाना है यहाँ पे, ठीक है, ये मैं बार बार बोल रही हूँ। पेमेंट भी सबमिट किया, यहाँ पे जितने भी पेमेंट के ऑप्शन है खुल जाएंगे। आप यूपीआई आईडी डाल सकते हैं या नेट बैंकिंग के थ्रू, वॉलेट के थ्रू, जैसे मर्जी पेमेंट कर सकते हैं।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको महाकाल बाबा की तरफ से ये खुशखबरी? तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा और आपको पसंद आया होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए जो लोग भी महाकालेश्वर जाने की सोच रहे हैं। तब तक के लिए मिलती हूँ आपसे एक और नए वीडियो के साथ। हर हर महादेव।